क्या आपने कभी आठ पैर वाली बचिया देखी है अगर नहीं देखी हो तो आज हम वही बचिया आपको मद्द प्रदेश के गुना जिले के मद्द सूधन गड़ेला किस दिखा रहे हैं आपको बता देंगी यहाँ पर एक जीब गरीम मामला देखने को मिला है यहाँ पर एक भैसने आठ पैर वाली बचिया को जन में दिया है उसके सामान नरूप से आंगे पीछे दो दो पैर तो हैं हैं इसके अलाबन बीच में चार पैर हैं और यह दोनों पूरी तरह से स्वस्थ है लोग इसे चमतकार मान रहे हैं जानकारी लगते ही बड़ी संख्या में आसपास के नागरे को से देखने के लिए भी पहुँच रहे हैं मामला मदु सूदन गड़ एलाके के नसीर फुर गाउं का है यहाँ रहने बाले सिबनारा इन कुसबाह खेती किसारी का काम करते हैं उनके घर पर कईम अबेसी भी हैं सौमवार मंगल बार की रात उनके यहाँ एक बैस ने बच्चडे को जन्म दिया सामान रूप से उसकी डिलेबरी हुई लेकिन जब बैस का बच्चा बाहर आया तो सभी आसचरिये में पड़ गए क्योंकि बैस के बच्चे के आठ पैर थे किसान समनाराइन ने बताया कि रात को ढ़ाई बज़े डिलेबरी हुई है बैस ने आठ पैर बाले बच्चे को जन्म दिया है दोनों फिलहाल स्वस्त है हालाकि इतने पैर होने की बज़ाए से वह खड़ी नहीं हो पा रही है सामान रूप से चार पैरों के अलाबा बीच में चार पैर और है बच्चा उल्टा पैदा हुआ है इस आस्चरिये चकेत घटना की जानकारी लगते ही यहाँ पर लोग देखने के लिए दूर दूर से जा रहे है खबर एक्सप्रेज न्यूज की ब्यूरो रुपोर्ट झार पैरों की ब्यूरो रुपोर्ट फार्म ट्रेक लेकर आया है त्योवार धमा का अब ट्रेक्टर खरीदी पर पाए एक सुनस्चित उफार किसानों के लिए फार्म ट्रेक ट्रेक्टर बना अभी तक का नम्मर बन ट्रेक्टर तो देर किस बात की ट्रेक्टर खरीदने के लिए अभी संपर्क करें भूपिंदर पडरिया 94-25, 99-99-29 हमारा पता है पडरिया ट्रेक्टर से सोरूम चांदपर रोड रहली को ढ़सा हाँ यछार Marcus किसास्था है नहीं हेल्म ट्रेक्टर थक ट्रेक्टर से सामवाने ओड़े।